हेलो फ्रेंट्स में गेम पूर्टल 3.0 के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं तो चलिए पहले कुछ शॉट ओट हो जाए तो पहला शॉट ओट फ्री फायर गेमिंग का प्लीज ऑगी प्लीज ब्रो शॉट ओट मी मिस्टर जाहिर बोलते हैं लॉल गेम पूर्टल 3.0 विशाल रचपूत बोलते हैं शॉट ओट मी आप गाद बुलते हैं मैगवार sorry मैगी इस द फेड़रेट कारेक्टर मैगी ऐस गन और गेम पूर्टल इस द बेस बोलते हैं दूसरा शाउट ओट है अनीता विनोश का my name is X Ghost, please accept my request, I am your guild, Vyper Gaming Minecraft बोलते हैं, bro हो सके तो शाउट ओट देना, sorry, I did not accept your request because I was offline, अगला शाउट ओट है अनुरादा गोस्वामी का हयातो भाई प्लीज बोलते हैं, Unstoppable Gamer Xavier बोलते हैं, I am your biggest friend, please subscribe to my Unstoppable Gamer Xavier, I wish I could be in your videos today, my friend said, he was in your videos, जतिन जहन मुलते हैं, Hello भाई, love your channel, Game Portal 123, please about me, तो भाई, यह रहे शाउट आउट, अगर आपको मेरे साथ खेलना हैं, तो मैं खेल सकते हैं, बिलकुल, friend request मुझे भेजिए, और मेरे साथ जोइन हो जाईए, और शाट आउट पाने के लिए कमेंट करते रहे हैं, तो आज मैं फिर से खेलने जा रहा हूँ, TDM Team Death Match, बहुत ही प्यारा concept है, बहुत मज़ा आता है इस गेम में, इसलिए दुबारा इस गेम को खेल रहा हूँ मैं, पर प्रॉब्लम यह है कि गेम स्टार्ट होने में बहुत जारा टाइम लगता है, शुरुवात में इसका कूल डाउन रहता है, इसके बाद 10 सेगेंड का लगभग रहता है, उसके बाद फिर चालू होता है, उसके बाद भी आपको चालू करने नहीं देता है, उसके बाद पर नौटंकी होती है, इसमें सब लोग कूट के आते हैं, गन में स्टाइल मारते हुए, तो मेरी सबसे फेवरिट गन है, XM8 है, उसी से मैं खेलूँगा, लोग P90 से भी खेलते हैं, वो भी बहुत अच्छी गन है, मैं देखा हूँ, पर I don't know कि दोनों में से बेस्ट गन क दो हर बार होता है, इसमें 9 टंकी होती है, इसमें हर play屋 एक के बाद एक कूट के आता है, ऑर एक टिन पाइन के रखी है, बढ़िया, एक बंदे ने तो मूँ छुपा के रखा हुआ, क्या हुआ भाई क्यों मूँ छुपा के रखा हैं तुने, ओ अइसा क्या कर दिया, तो शुरुवात में एक ड्रॉप सामने दिख रहा है मुझे गिरा हुआ और मैंने वॉल लगाना सीख लिया देखिए पहला वॉल आते साथ मैंने एक ग्लू वॉल लगाया हाला कि उसका कोई फाइदा नहीं यहां से ओओ अटैक चलू के मर गया मैं पता ही चला हूँ कॉर्नल सा आई हुई है तो यह थोड़ी और फास्ट दोड़ती है और सबसे अच्छी बात यह है कि मैं काफी हद तक सीख गया हूँ कि कैसे हैड शॉट लगा जाता है हाला कि मैं एक त्री फिंगर प्लेयर हूँ तो मुझे इससे सीखना थोड़ा मुश्किल था पर जैसा कि लोग ड में पड़े गोली शॉट रेंज में मैंने कई बारी से ट्राई किया है और मैं ट्रिपल किल तक लेने में कामियाब हुआ हूँ एक के बाद एक मैंने तीन-तीन फ्लेयर को ऐसी टेकनीक से लिटाया था तो भाई आप लोगों के साथ खेलना पे आफ कर रहा है यानि कि मैं थ तुरंद तुरंद रिस्पॉंद होते जाते हैं और मजे की बात यह है कि इस गेम में तो मैंने बहुत अच्छा किया ही इसके बार वाले गेम में भी था जिसको मैंने रिकॉर्ड नहीं किया तो हमारी जो टीम है वह आठ और चैसे लीड कर रही है और मेरे अभी तक केवल तो ही किल हुए और किल टुद देखो भाई मत देखो इधर रखा मैं पॉइंट सेवन है ओंडी बड़ जस्ट वेर एंड वाच की कैसे मैं से आगे बढ़ाता हूं तो वह सामने एक में को दिख रहा है प्लेयर उसे मारता हूं मैं मर्जा मर गया कही लोगों को मैंने देख स्कोप खोल के मारते हुए स्कोप खोलते हैं बन करते हैं जिससे उनका अच्छा एम लग जाता है मैंने कई पर देखा है सबको मारते हुए उन्हों क्राउच हो जाते हैं क्राउच होने के बाद लगाता है स्कोप के बेटन को और फायर बेटन को दबाते रहते हैं तो प्रवादा हो गया था तो अब हो चुकिए हैं मेरे पांच खिल और केडिल टू डेथ रेशियो हो गया है अब 1.7 का यह रोड़ा इंप्रूव हुआ है और अभी हमारी तीम 118 से लीड कर रही है बढ़िया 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 इतनी गुल इंदा एम में क्या बता हूं मुझे मानना चीर हो उसको तो अब इस साइट से जाके देखता हूं मैं ओहो यह तो घर है यहां तो अज रास्ता ही नहीं है क्या अंदर अंदर से मुझे जाना पड़ेगा तो यह हैल्थ वाला आइकॉन है इस विस आपका हैल्थ पूल हो जा यह तो अभी चैके है मेरे और सामने से यार प्रॉब्लम हो रही हो कि मर गया मैं इस बार नहीं छोड़ूंगा इस बार बिलकुल नहीं चोड़ूंगा हम लोग लीट कर रहे हैं सतरा और बारा से जिसमें से चैकल मेरा है तो हो सकता है कि इस बर मैं एम बीपी बन जाओं द थोड़ा इंप्रूव्मेंट है किल टो डेथ रेशियो हो गया है सेवन का और सॉरी किल टो डेथ रेशियो है 1.4 का और किल सुए है टोल सेवन पर इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि हम लोग अभी भी लीड कर रहे हैं 20 स्टू 15 से ओके तीन लोगों ने एक साथ मुझे म मर गया कि एक ड्रॉब गिरा है एक ड्रॉब गिरा है सामने दिखना पड़ेगा कुछ अच्छा मिलेगा उसमें से अभी पांच मिनट का खेल बाकी है अभी भी हम टीम गेम में हैं 216 पॉइंड कहां से गुली बढ़ रही कहां से वह है वह सामने मर गया गोड एक नंबर ब तिन वाला आदमी है इसको कुछ दिखता भी होगा क्या इससे फरक पड़ता होगा आपके आर्मर में तो यहां एक बंदा है यहां इसमें ग्लू ओल लगाया यह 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 बंदा ओई यह खड़ा क्यों हो गया था ओई क्या बात कर रहे हैं क्वाड्रा किल ओमाई गॉड ग्यारा किल हो चुके हैं 1 इस्टू 8 1.8 का किल डेथ रेशियो है अभी अभी जस्ट मैंने क्वाड्रा किल किया है बड़िया भाई अभी हम लोग बड़े लीड से हैं 10 का लीड है 27 इस्टू 16 17 का लीड है तो वहां एक और बंदा हो दो और बंदा इसके बाद बारा किल हो और बड़िया भाई तो अभी 13 किल के साथ मेरा किल टू डेथ रेशियो हो गया 2.2 का अभी वह बढ़ता जा रहा है तो उसने मेरा हेल्थ काफी ज्यादा लो कर दिया था अभी थोड़ा से इंप्रूव करने की जरुद है यह सामने निट्टा अरे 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 अभी आया है यह यह मार देगा तूरन तूरन जो स्पॉन हुए रहते है प्लेयर वो कुछ देर के लिए उसमें शील्ड रहती है उनको एफेक्ट नहीं पढ़ता है उनके हेल्थ में इसलिए चांस ज्यादा रहता है कि आप उनके सामने टिक नहीं पाएंगा मर जाएंगे अभी हमारी लीड बहुत जादा है भाई 31 इस टू 20 याने की 11 से अधिक की लीड है बात 32 हो गया इंफेक्ट 12 की लीड हो गई हमारे पास में बस अब 3 मिनट ही बाकी है और हम मेरे ख्याल से जल्दी ही 40 कर लेंगे और जीच जाएंगे इस राउंड को और मेरे अभी तक 13 किल है अभी र दो किल केंख लगबख तो यह और बंदा जा रहा है मर्जा मर्जा मर्त ले अरे यार मरता क्यूं नहीं है भाग गया बज गया बज गया उन्दा इतनी गूली मारने के बाद भी बच कैसे जाते हैं जा अहां गया फूट गर के अंदर घऊता हो कहां इसी साड़ तो आया थ हमारा 14 किल हो गया है मेरे अभी और हमारे 39 किल हो चुके एक किल और बाकी है फिर हम जीट जाएंगे इस राउंड को अब लीजे बाई जीट गया हम 41-21 जिसमें मेरे 14 किल थे मज़ा आगया बाई बारी या राउंड हा मज़ा आया यह लड़की मुझे फिर मार रही है विशा बहुत पीटेगा भाई तो देखते हैं फाइनल रिजल्ट क्या हुआ इसमें क्या होता है ओके पहली बार एंवीपी पहली बार एंवीपी वाव इन फैक्ट दोनों टीम में से सबसे ज्यादा किल मेरे थे वाव फर्स टाइम गट एंवीपी गाईज तो भाई यह था बार एंवी बार एंवीप।